देखिए, मैं तो ये जानना चाहता हूँ, भारतीय जनता पार्टी से जानना चाहता हूँ, जब भगवान राम अयोध्या के राजा थे तो भारतीय जनता पार्टी थी वहाँ पे, या भगवान राम भारतीय जनता पार्टी के, के अंदर थे? भगवान राम अयोध्या सतयुग मतलब भारतीय जनता पार्टी से हजारों वर्ष पुरानी चीज है, और आज भारतीय जनता पार्टी कहती है कि जो है भगवान राम हमारे हो गए। तो भारतीय जनता पार्टी कितना वोट पाती है देश के अंदर? तीस परसेंट, पैंतीस परसेंट, चालीस परसेंट। आपने ये कह दिया कि जो चालीस परसेंट लोग हैं उनका राम मंदिर, और आपने साठ परसेंट देश के हिंदुओं को राम मंदिर से दूर कर दिया, क्योंकि आपने राम मंदिर के ऊपर एक राजनीतिक पार्टी को जोड़ दिया। तो भारतीय जनता पार्टी ने तो हिंदू धर्म का नुकसान किया है। इन्होंने देश के एक बड़े हिंदू तबके को राम मंदिर से सिर्फ उसको पॉलिटिकल करके दूर करने का काम किया है, जो कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, उन्हें नहीं करना चाहिए।
वहाँ के जो अयोध्या का रेलवे स्टेशन उसका भी नाम बदला जा रहा है, अयोध्या धाम किया गया उसका नाम।
ये तो देखिए मामूली सी चीज़ें हैं, ये तो कोई बड़ी बात नहीं है, करना ही चाहिए, पहले ही कर देना चाहिए था, आपने इतना इंतजार क्यों किया? अब दिल्ली के अंदर हमने टेस्ट, जैसे आपको बताया था कि हमने बढ़ाए हैं, और कल जो है वो हमारे 636 के करीब टेस्ट हुए हैं, प्राइवेट और सरकारी अस्पतालों को मिला के। और कल तीन जीनोम सीक्वेंसिंग के रिजल्ट्स आए थे। जैसे मैंने आपको बताया था कि अब जो आरटीपीसीआर में पॉजिटिव आ रहे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं उनकी जो है जीनोम सीक्वेंसिंग भी करा दें। तो उसमें से दो जो है पुराना वेरिएंट था ओमिक्रॉन का, एक जो है वो ओमिक्रॉन का ही एक सब वेरिएंट है जिसको आप जे एन वाला बता रहे हैं, जे एन वन बता रहे हैं, वो है।
जे
और मुझे लगता है कि एक आ, इसके अंदर सेटिस्फैक्ट्री बात ये है कि ये जो नया वेरिएंट है ये माइल्ड है, इससे ज़्यादा बीमार जो है आदमी नहीं पड़ रहा है। जो एक पेशेंट जिसका जीनोम के अंदर नया वाला वेरिएंट जो है वो हुआ है, कंफर्म हुआ है, वो पेशेंट जो है बावन साल की महिला थी। घबराहट थी उनको कि कहीं बीमारी बढ़ ना जाए, इसलिए अस्पताल में एडमिट हुई थी, मगर उनको कोई गंभीर बीमारी भी नहीं हुई, उनको ऑक्सीजन की भी कोई दिक्कत नहीं हुई और वो डिस्चार्ज हो चुकी हैं, ठीक हो चुकी हैं।
अच्छा, नया वेरिएंट जो है था उसका
हाँ, नए वेरिएंट वाली जो पहली पेशेंट दिल्ली की थी वो अस्पताल में एडमिट हुई अपनी घबराहट के कारण और मुझे लग रहा है चिंता के कारण, और वो जो है अब डिस्चार्ज भी हो गई है, वो ठीक है, स्वस्थ हैं।
मतलब अभी कोई एक्टिव केस जीनोम मतलब जो नया वेरिएंट है उसका दिल्ली में नहीं है।
उसका मतलब जो थी वो ठीक हो गई, हम बाकी जो है हमने जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भेजे हैं।
जी, अभी उसकी रिपोर्ट नहीं है, मतलब अभी के समय में कोई जे एन वन का पेशेंट दिल्ली में नहीं है
यस, ऐसा कहा जा सकता है कि उनकी कोई कंफर्म्ड रिपोर्ट जे एन वन की नहीं है। राइट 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 राइट.
अभी के समय में। जी, नॉर्मल कोविड के कितने पेशेंट्स हैं और उनमें कितने गंभीर है सब?
नॉर्मल कोविड के पेशेंट्स मैंने आपको बताया कि आ, गंभीर तो कोई भी नहीं है। चार पेशेंट हैं जो हमारे यहाँ अस्पतालों में एडमिट हैं।
जी।
कोई भी जो है इस तरह की गंभीरता वाली बात अभी तक नहीं है।
होम आइसोलेशन को लेकर कल जो हमने डेटा देखा था आपकी तरफ से जो जारी किया गया, तीस पेशेंट एक्टिव केस हैं जो कोविड के, जो होम आइसोलेशन में भी हॉस्पिटल्स में उनको लिया
देखिए, जाहिर सी बात है कि अगर वो पेशेंट अस्पताल में नहीं है तो वो होम आइसोलेशन में है। हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपने घर में आइसोलेशन में रहें और जनरली परिवार वाले भी अगर किसी को कोविड होता है तो उसको वो अलग से जो है आइसोलेशन में रखते हैं।
जी सर, एक जो केस आया है, साउथ के एक्टर हैं और डीएमडीके के चीफ कैप हैं कैप्टन विजयकांत, उनकी मौत हो गई है कोविड से ही, तो लोगों को लेकर इसमें चिंता फिर से बढ़ रही है कि नया स्ट्रेन कितना गंभीर है, क्योंकि इससे डेथ के केसेस भी अब आ रहे हैं।
आ, मुझे लगता नहीं कि इसको कोविड की डेथ माना जाना चाहिए, क्योंकि वो भी आप देखें तो उनको जो है कोमॉर्बिडिटीज़ बहुत थी और गंभीर बीमारियां भी थी। तो होता यह है कि अगर आपको और गंभीर बीमारियां हों और कोविड भी हो तो डेथ जो है होने की थोड़ी सी प्रोबेबिलिटी होती है। मैं फिर भी यही कहूँगा कि जितनी रिपोर्ट हमें केंद्र सरकार से मिली है और जितना हम लोगों ने भी सुना है, डॉक्टर से डिस्कशन किया है, इसमें कोई जो है चिंता की बहुत ज़्यादा बात नहीं है, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है।
अब जबकि सर दिल्ली में नया वेरिएंट आ चुका है, कोई अलग से एडवाइजरी आप लोग इशू कर रहे हैं या कुछ लोग प्रिकॉशन बरते इसे लेकर कोई पाबंदियां लगाने की?
कोई ये जो नया वेरिएंट है इसके लिए कोई जो है पुराने कोविड की एडवाइजरी के अलावा कोई नई चीज़ नहीं चाहिए, बल्कि ये माइल्ड है और ज़्यादा माइल्ड है।
अभी क्योंकि बाज़ारों में भीड़ बढ़ेगी न्यू ईयर को लेकर है, तो उसमें कुछ सावधानी लोग बरतें इसे लेकर?
बिल्कुल, हमने बार बार कहा है, मैंने अपने डिपार्टमेंट में भी कहा है कि कुछ अवेयरनेस की कैंपेन चलाई जाए, कुछ एडवर्टीजमेंट्स करी जाएं जगह जगहों पे, ताकि लोग जो है भीड़ भाड़ वाले इलाकों से बचें।
सर, एक दूसरा पॉलिटिकल मुद्दा है जो छब्बीस जनवरी की परेड होती है उसमें झांकियाँ जाती हैं, आम आदमी पार्टी का आरोप है। कल पंजाब सीएम ने पीसी की थी, आज आपकी दिल्ली की प्रवक्ता जो मुख्य प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया कि दिल्ली और पंजाब दोनों की झांकियों को रिपब्लिक डे परेड से बाहर कर दिया गया है।
देखिए, 26 जनवरी एक राष्ट्रीय पर्व है, नेशनल फेस्टिवल है हमारा। उसके अंदर हर राज्य का बराबर का हिस्सा है। बार बार दिल्ली राज्य की झांकी को 26 जनवरी की झांकियों से निकालना जो है ये कोई बहुत अच्छी बात नहीं है। और दिल्ली को तो प्राथमिकता मिलनी चाहिए, ये तो जो है देश की राजधानी है। और हमने जो इस बार भेजा था अपना प्रपोजल, उसके अंदर हमने दिल्ली में मोहल्ला क्लिनिक और स्कूलों के विषय में झांकी निकालने की बात कही थी। और ये दोनों चीज़ें ऐसी हैं जिसकी चर्चा पूरी दुनिया के अंदर की जा रही है। तो मुझे लगता है कि अगर ये झांकी भी होती तो जो भी विदेशी मेहमान जो हैं, फ्रांस के राष्ट्रपति जिनको बुलाया जा रहा है, वो भी देखते और पूरी दुनिया के अंदर एक अच्छा मैसेज जाता।
पंजाब सीएम ने कल कहा कि ये पंजाबियत या पंजाब की जो शहीदों की जो मतलब कुर्बानियां रही हैं जो लोगों की देश के लिए, उसका अपमान है और पंजाब सरकार अपनी तरफ से झांकी निकालेगी छब्बीस जनवरी।
देखिए, पंजाब के साथ दोहरा रवैया तो केंद्र सरकार अपना ही रही है, उनका पैसा रोका हुआ है। जो जो वाजिब पैसा है पंजाब का, वो पंजाब का पैसा रोका हुआ है। पंजाब के अंदर काले कानूनों के खिलाफ जो है इतने लंबे जो समय तक जो है प्रदर्शन चला, 600 से ज़्यादा पंजाबियों की जान गई। इसके बाद केंद्र सरकार को उनके प्रति सहानुभूति रखनी चाहिए, मगर केंद्र सरकार का रवैया जो है वो ठीक नहीं है।
एक दूसरा मुद्दा सर, ईडी ने प्रियंका गांधी को समन किया है उस ज़मीन खरीद मामले में, इसे लेकर भी सवाल उठ रहे हैं जिस तरह विपक्ष के नेताओं को लगातार।
देखिए, अब बड़ा आसान है, आप समझिए कि इसके अंदर अब कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। आप किसी भी मामले में किसी को भी पकड़ लीजिए, पहले उसको जेल में रखिए, फिर उसको बोलिए कि भाई अब तू जेल से तभी निकल सकता है जब तू एक दो बड़े लोगों का नाम ले ले। और जो बड़े लोग हैं, हम लोग एम पीज, एम एल एज, मिनिस्टर्स, हम दिन में हज़ारों लोगों से मिलते हैं। कई सौ लोग तो ऐसे होते हैं जो मेरे ऑफिस आए होंगे और मुझे भी नहीं पता होता वो नीचे से मिलके ही चले गए या नीचे से ना मिलके चले गए। आप सिर्फ उनकी लोकेशंस जो है मैच करा देते हैं कि साहब ये देखिए इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन जो है सेम टावर की थी, यानी कि इसने इसको पैसे दिए या इसने इससे पैसे लिए या इसने इसको कागज दिए। अब तो ये तो बड़ा आसान हो गया। आप ये ईडी सीबीआई अगर किसी अपोजिशन पार्टी के स्टेट को दे दोगे तो भारतीय जनता पार्टी के हर नेता को किसी ना किसी मुकदमे में फंसाया जा सकता है। ये जो ईडी कर रही है वो कोई बड़ी चीज़ नहीं है, ये कोई भी बच्चा भी कर सकता है अब, और इससे जो है सिर्फ और सिर्फ कानून का मजाक उड़ रहा है।